देरेंद किशु शास्त्री हिंदु धर्म का संकल्प लेकर बागेश्वर धाम धार्मिक महाकुम कर रहे हैं आज तक से बाचीत में उन्होंने क्या कुछ कहा हम आपको सुनाते हैं बहुत दो स्वागत है आपका आज तक पर माराजी और हिंदु राष्ट का संकल्प इसी को लेकर के यग्य हो रहा है अनुष्ठान हो रहा है और अब तो कई दूसरे नेता भी जो है सामने आ रहे हैं और कह रहे हैं कि हाँ सनातन को तो आगे आना चाहिए हिंदु राष्ट ह होना चाहिए अगर जिसके अंदर शनातन का खून होगा विलड होगा जुनून होगा वो दिल खोल कर यह बात को शपोर्ट करेगा बोलेगा और वो करवा करके रहेगा इसके खून में दिक्कत होगी नहीं बोलेगा तो उनसे कोई फरक नहीं पड़ता है आपने जब यह सं देख रहे थे देखो अंदाचा तो ऐसा है कि हमने सुना है कि बागे शुर्धाम पेर जी लगती यह परचा बनता है तो हमें भरुषा अपने इस्ट पर अटूट है और हमें हमें तो यह भी अंदा जाए कि भारत हिंदू राष्ट घोशित हो रहा है आपके सनातन धर्म की जब बात आती है तो साधी प्रग्यसिंग ठाकुरी अगर वक्फ बोर्ड हो सकता है तो भारत में सनातन बोर्ड भी बनना चाहिए अच्छी मांग है बहुत अच्छी मांग है आई सपोर्ट एक सवाल बस हाला कि राजनीतियों पाज बोलते नहीं है है लेकिन आप स्वामी परशाद मोरे हों कहते हैं कि चीन को भसम कर दे आप अगर इती नहीं शक्ति हैं हम सनातन धर्म के संभाहक हैं और हमारे धर्म में किसी को भी दमन करना या हिंसा करना नहीं सिखाया जाता है शिक्छा देना हमारे धर्म की एक नीती है अगर उन्हें लगता है तो उन्हें पहले खुद जाकर ट्राय करना चाहिए एक सवाल स्वामी जी आकरी में यह रहेगा महाराजी कि एक ऐसे नेता थे जो पहले तो आप पे आकरमन कर रहे थे लेकिन उन्हीं की पार्टी के दूसरे नेता आए वह आपके तर्वार में आपका आशिरवाद लेके चले गए तो कौन सा डेकर डॉन जो आते हैं सब कर शुकार हम इन सब में ज्यादा कौन विरोध करना है पड़ते नहीं देन्यवाद जो आए बागिश्वर भालाजी का धाम है सब को आशिरवाद आपके गुरुजी है वो कहने भोपाल का नाम बदलना चाहिए प्राचीन नाम वही है अब यक्ति की प्राचीन नाम से जाना इस्थान को प्राचीन नाम से जाना जाना